प्रेंड्स आप सबको हैपी संडे अब विंटर स्टार्ट हो गया है थंडिया पढ़ना शुरू हो गई है हमारे आपे भी थोड़ी थंडी पढ़ रही है होप सो आपके आपे भी थंडी होगी तो ऐसे में जब हम मौर्निंग में कार को स्टार्ट करते है तो मिड पे एक ब् लाइट ऑन हो जाती है टेंपरेचर की उन्होंने रिसेंटली इगनिज जीटा पर्चेस की है मैनिवल तो मैंने सोचा चलो आज का इस वीडियो इसी टॉपिक पर बना लेते है तो फ्रेंड्स यह ब्लू लाइट तब ऑन होती है जब इंजिन का टेंपरेचर कम होता है और जो कूलेंट है उसका विसकोसिटी कम हो और वो इंजिन के सभी पार्ट में आसानी से फ्लो हो सके और इसी प्रोसेस को कोल्ड स्टार्ट भी कहते है जो की विंटर में यूज होता है फ्रेंड्स इस टाइम पर आपको एक्सलेटर को रेस नहीं करना है और हो सके तो जब एक मिनिट थोड़ा वेट कर लिजिए फिर उसके बाद आप कार को ड्राइव करेंगे तो आपकी कार के लिए अच्छा रहेगा और फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद यह टेंपरेचर लाइट अपने आप ही बंद हो जाती है लेकिन फ्रेंड्स एक चीज ध्यान में र हो जाएगी और गाड़ी का आर्पियम थोड़ा हाई रहेगा फिर्स और उसके बाद धिरे दिरे वह अपने आप कम हो जाएगा तो चलिए गाड़ी को स्टार्ट करते हैं यह देखें गाड़ी को स्टार्ट कर दिया अब यह देखिए यह है वह टेंपरेचर लाइट देख रहे होंगे आर्पियम जो है वो लगबग अभी देड़ हजार तक है दो हजार के नीचे गाड़ी अपने आप ही रेस हो रही है तो इंजिन को इस तरीके से ट्यून करते है कि जब इंजिन का टेंपरेचर थोड़ा कम होता है तो उसको अप्टिमम या नॉर्मल लेवल तक लाने के लिए गाड़ी अपने आप ही आर्पियम बड़ा देती है और थोड़ी देर बाद वो अपने आप कम हो जाएगा थोड़ा सा आर्पियम कम होने लगा है आवाज भी थोड़ा कम हुआ इंजिन का अभी देखिए 1000 तक आर्पियम आगए अपने आप आगए यह सब अपने आप होता है अभी जो मॉडर्ण कार से उनको ऐसे ही ट्यून किया है कि हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती ब्लू लाइट ऑन है अभी और थोड़ी देर बाद वो ब्लू लाइट अपने आप चले जाएगा तो इसमें वरी करने की कोई जरूरत नहीं है बस ध्यान रखने वाली बात यहीं है कि आप एक मिनिट वेट कर सकते हो तो कर लीजिए आपकी कार के लिए अच्छा रहेगा और इस लेवल पे जब आज आएगी आपकी गाड़ी आर्पिया में भी देखिए 1000 से भी आर्पिया में कम हो गए अब आप गाड़ी ड्राइव कर सकते हैं आराम से यह देखिए अभी ब्लू लाइट चली गई है फ्रेंट्स इसका मतलब अब गाड़ी का टेंपरेचर नॉर्मल हो गया है और गाड़ी के सभी पार्ट्स जो है इंजीन वगेरा है उसमें आसानी से इंजीन ओवी फ्लो हो सकता है फ्रेंड्स आपका वीडियो देखने के लिए थैंक यू